आसाराम के बारे में कहा जा रहा है कि आसाराम की जो रात है वो काफी बेचैनी में गुजरी है करीब 4 साल 7 में से वो इस फैसले का इंतजार कर रहा था कल समाने रूप से ठीक से खाना भी नहीं खा पाया है इस तरह की बाते कही जा रही है सुबह जग गया सुबह जगने के बाद पूजन किया है पूजा के बाद अभी बैठा हुआ है इंतजार कर रहा है कि आज फैसला क्या आता है